हेलो बच्चो नमस्कार मैं मनुराठी आप देख रहे हैं मनुराठी यूट्यूब चैनल डिटेल में विस्तिरित तरीके से आपको चतिसगड राज्ये में आने वाली भरती और उससे सम्मंदित नियमों को लेकर आज हम बात करेंगे ठीक है यह हैं आपके ब्रिज मुहन विवीजन किया जाएगा ठीक है रचतिस गडए अपिस गड़ में होता है यह विजुन एपके लिए उन्होंने कहा है , न आफके आवेधन शुरू हो जाएंगे 土म से प्रिपम 2022 में करा ली जाएगी, ठीक है, यह क्या हुआ, 36 गर्ट, अब 36 गर्ट जो होता है, CG टैट जिसको हम कहते हैं, उसका एक होता है पेपर 1 और एक होता है पेपर 2, जैसे कि आपका सी टैट का होता है, पेपर 1 होता है, पहली से 5 वी के लिए, पेपर 2 छटी से 8 वी के लिए, अब इसके अगर हम स्लेबस की बात करें बेटा, तो इसके स्लेबस को आप देख सकते हैं, कि इनका 36 गर्ट का स्लेबस जो है, वो बिल्कुल आपका सी टैट जैसा है, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं, आपकी सी डीपी में आपका चाइल्ड डवलोपमेंट के तॉपिक्स बिल्कुल सेम आपके वही हैं, ठीक है, पेडागोजी भी पूछी जा रही है, तो बिल्कुल आपका सी टैट के पैटन पर ये स्लेबस है, ठीक है, तो इसके लिए आप कर क्या सकते हैं, इसके लिए मैं आपको एक हेल्प के लिए बता देती हूं, ठीक है, ये आपकी दो हैं ठीक है जो कि आपको Notebook Academy यूट्यूब चैनल है हमारा वहाँ पर आपको यह मिल जाएंगी तो आप यह दोनों वीडियो देख सकते हैं इसमें मैंने 36 गर्ट के CDP की एक मेराथन करा रखी है और जो पेपर हुआ था उसका एक सॉलूशन करा रख है Notebook Academy हमारा यूट्यूब चैनल है संजीव सरवाला वहाँ पर आप यह दोनों वीडियो देख सकते हैं आपको help मिल जाएगी इन दोनों को कड़ लेना ठीक है अब आगे क्या बात है आगे देखिए बात यह है कि इन्होंने का था कि भई सीजी टैट हम कराएंगे ठीक है अब इससे पहले जो थी वह भूपेश सरकार की सरकार थी उन्होंने क्या किया था उन्होंने 2023 में भर्ती निकाली थी भर्ती कि अगर मैं बात करूं वह भर्ती भई पांचवे महिने में निकली थी ठीक है यानि मही में निकली थी और 21 दिन प्रात्मिक के आपके 4659 पत आये थे एक इंपोर्टन बात क्या रहती है जब हम 36 घड में बात करते हैं सिक्षक भर्ती की तो अन्य राज्य को लेकर एक बड़ा बात रहती है तो देखिए जब पिछली बार 2023 में आपकी भर्ती आई थी जिसको जो मैंने अभी आपको लिखा रहे ह病 हूं कि जो अभियरतियों को 36 घड राज्य का निवास होना आनिवा रहे है तो 36 घड राज्य का बंदा ही वहाँ पर आवेदन कर सकता है ठीक है तो यह 2023 में अवर्टी निकली इसकी परिक्षा भी होगी, जोइनिंग ही हो गई है ठीक ह। उस परिक्षा को ले अरे नहीं हम तो 50% करेंगे, दूसरी बात यह कि जो भुपे सरकार थी उन्होंने middle level पर विशे की अनिवार्यता को स्माप्त कर दिया था, विशे से संबंदित प्रशन नहीं पूछे थे उन्होंने, उन्होंने का नहीं, विशे expert होना चाहिए middle पर, तो हम विशे के अनिवार रिक्षा लेंगे, ठीक है, उसके अभी पद भी बताती हूं कितनों पर, उन्होंने का कि हम विशे की अनिवार्यता को जारी रखेंगे, यह बात उन्होंने कहीं, ठीक, और बात देखे क्या है, और बात यह है कि आपके फुल जो है पद, अभी तक हमारे प्रचारे के 3576 प प्रधान पाठक प्रात्मे के 3158 और आपके सहायक सिक्षर, असिस्टेंट टीचर, प्राइमरी टीचर उसके जो है 25,890 पद, अब यह परिक्षा कब होगी, ठीक है, अब मैं आपको यह बताती हूं कि आपकी यह वाली परिक्षा, ठीक है, आपकी जैसे मैंने आपको बता लगबग 33,000 पद हैं, इसकी परिक्षा है, यह है सारा मामला, और देखिए स्लेबस, असिस्टेंट टीचर, प्राइमरी का क्या रहता है, वो भी मैं आपको दिखा देती हूं, ठीक है, ताकि जो CGTET पास हैं, वो तो तो त्यारी पे लग चुके हैं, क्योंकि पिछली बार विचारों को बहुत कम टाइम मिला था, ठीक है, तो उनका स्लेबस अगर आप देखेंगे, वो भी यह है, कि बाल, विकास, सिक्षा, शास्तिर, 30 मार्क्स का, समाने हिंदी 25, समाने अंग्रेजी 25, गणित और विज्ञान 30, समाजी कद्धिन 20, कंप्यूटर, समंदी, समाने ग्यान दसंग का, यह रहेगा आपका पैटन, MCQ बेस आपकी परिक्षा आएगी, यह मैंने आपको बताया, जो 33,000 पद निकलेंगे, उसमें, जो हमारा प्राइमरी प्राथमिक का पैटन यह रहेगा, और यह यह विशे आपके आएगे, CGTET का सेम पैटन, CTET का ही है, पैड 33,000 पद के लिए, तो जो 36 गड़ राज्ये का है, वो तो तो त्यारी पर जुट जाओ, अच्छी तरीके से कीजिएगा, और जानकारी हमारी सटीक लगती है, भरोसे वाली लगती है, वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए, मनुराथी चैनल को सब्सक्राइब कानकारी रणनीतियां लाते रहे, थैंक यू